नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel sarkari job by Rakesh पर। दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना दो हज़ार इक्कीस के बारे में। दोस्तों जैसा कि नाम से ही पता चल रहा है कि सरकार के द्वारा शादी में कुछ ना कुछ दिया जाएगा। इस वीडियो के अंदर हम आपको पूरी जानकारी विस्तार से देंगे कि प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना क्या है, प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना दो हज़ार इक्कीस को शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या है, इस योजना में क्या क्या लाभ मिलेंगे, इस योजना में आवेदन करने के लिए क्या क्या पात्रता होनी चाहिए, प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना दो हज़ार इक्कीस के लिए आवेदन कैसे करें, ये पूरी जानकारी इस वीडियो के अंदर हम आपको विस्तार से देंगे, इसलिए वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिए। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे शेयर कर दें ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना क्या है। दोस्तों भारत में आज भी बहुत से क्षेत्रों में पढ़ाई को विशेष महत्व नहीं दिया जाता है। ऐसा ही कुछ मुस्लिम वर्ग में भी देखा जाता है। मुस्लिम वर्ग की लड़कियों को शिक्षा के लिए अधिक प्रोत्साहन नहीं मिल पाता है। यही कारण है कि केंद्र सरकार ने मुस्लिम समाज की लड़कियों को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रेरित करने के उद्देश्य के साथ ही shadi shagun Yojana का शुभारंभ किया है। इस योजना के माध्यम से अल्पसंख्यक वर्ग की लड़कियों को पढ़ाई के स्तर में वृद्धि होगी। Pm shadi shagun Yojana को शुरू करने के पीछे केंद्र सरकार का मुख्य उद्देश्य अल्पसंख्यक एवं मुस्लिम लड़कियों को उच्च शिक्षा के लिए प्रेरित करना है। इसके साथ ही मुस्लिम वर्ग के माता पिता को उनकी बेटी की शादी के समय सरकार द्वारा आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। दोस्तों केंद्र सरकार के द्वारा प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना के तहत नौवीं व दसवीं की पढ़ाई पूरी करने वाली मुस्लिम लड़कियों को पुरस्कार के तौर पर दस हजार रुपये की धनराशि देने का निर्णय लिया गया है। दोस्तों पहले ये दस हजार रुपये की धनराशि ग्यारहवीं और बारहवीं की पढ़ाई पूरी करने के बाद लड़कियों को दी जाती थी, लेकिन अभी दसवीं की पढ़ाई पूरी करने के बाद ही ये दस हजार रुपये की आर्थिक सहायता दी जाएगी। दोस्तों pm shadi shagun Yojana दो हज़ार इक्कीस का मुख्य उद्देश्य क्या है, किस उद्देश्य से ये शुरू किया गया है? दोस्तों केंद्र सरकार का pm shadi shagun Yojana दो हज़ार इक्कीस को शुरू करने के पीछे मुख्य उद्देश्य मुस्लिम समाज के अभिभावकों को लड़कियों के उच्च शिक्षा के लिए प्रोत्साहित करना है। इस योजना के माध्यम से केंद्र सरकार विवाह से पहले अपनी स्नातक की पढ़ाई पूरी कर लेने वाली मुस्लिम लड़कियों को शादी के समय शादी शगुन के रूप में इक्यावन हजार रुपये प्रदान करेगी। shadi shagun Yojana के क्या क्या लाभ हैं? नंबर एक, shadi shagun Yojana के तहत लाभार्थी मुस्लिम लड़कियों को उनके स्नातक की शिक्षा पूरी कर लेने के बाद विवाह करने की स्थिति में अनुदान के रूप में इक्यावन हजार रुपये की राशि सरकार के द्वारा प्रदान की जाएगी। नंबर दो, यह योजना मुस्लिम समाज की बालिकाओं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने के लिए प्रेरित करेगी। नंबर तीन, इतना ही नहीं, pm shadi shagun Yojana के तहत बालिकाओं को उनकी नौवीं व दसवीं कक्षा उत्तीर्ण कर लेने पर सरकार के द्वारा दस हजार रुपये की प्रोत्साहन राशि भी प्रदान की जाएगी।
दोस्तों, प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना में आवेदन करने के लिए क्या क्या पात्रता होनी चाहिए। नंबर एक, Maulana Azad education foundation P M Shadi Shagun Yojana दो हज़ार इक्कीस की देखरेख कर रही है, इसलिए इस योजना के तहत पंजीकरण करने के लिए आपको इसकी आधिकारिक वेबसाइट के ऊपर जाना होगा। नंबर दो, केवल उन्हीं अल्पसंख्यक मुस्लिम लड़कियों को इस योजना का लाभ प्रदान किया जाएगा जिन्होंने स्नातक की पढ़ाई पूरी कर ली है। नंबर तीन, शादी शगुन योजना भारत के सभी राज्यों में लागू की गई है। नंबर चार, स्नातक स्तर की परीक्षाएं छोड़ देने वाली मुस्लिम लड़कियां शादी शगुन योजना के लिए पात्र नहीं होंगी। नंबर पाँच, मौलाना आज़ाद फाउंडेशन द्वारा वित्त पोषित बेगम हजरत महल छात्रवृत्ति प्राप्त करने वाली छात्राएं भी pm shadi shagun Yojana दो हज़ार इक्कीस के लिए पात्र होंगी। नंबर छः, pm shadi shagun Yojana का लाभ उन मुस्लिम लड़कियों को दिया जाएगा जिन्हें मौलाना आज़ाद एजुकेशन फाउंडेशन से स्कूल स्तर पर स्कॉलरशिप मिली हो और जिन्होंने ग्रेजुएशन पूरी कर ली हो। नंबर सात, मुस्लिमों के अलावा pm shadi shagun Yojana के तहत सिख, ईसाई, पारसी और जैन धर्म के लोग भी लाभ ले सकते हैं। उन सभी को भी सरकार के द्वारा बालिकाओं को इक्यावन हजार रुपये की आर्थिक सहायता प्रदान की जाएगी। नंबर आठ, शादी शगुन योजना का लाभ प्राप्त करने के लिए लड़की का किसी भी मान्यता प्राप्त कॉलेज से स्नातक किया होना अनिवार्य है। नंबर नौ, pm shadi shagun Yojana के लिए मुस्लिम लड़की भारत के नागरिक होना चाहिए। नंबर दस, बालिका के माता पिता की वार्षिक आय ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। जिन बालिका के माता पिताओं की वार्षिक आय कम है उन्हीं को इसका लाभ दिया जाएगा। दोस्तों, प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना दो हज़ार इक्कीस के लिए आवेदन कैसे करें? दोस्तों, यदि आप प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना दो हज़ार इक्कीस के लिए आवेदन करना चाहते हैं तो आपको सबसे पहले मौलाना आज़ाद फाउंडेशन की आधिकारिक वेबसाइट के ऊपर जाना होगा, जिसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वेबसाइट के होम पेज पर आपको स्कॉलरशिप के विकल्प पर जाना होगा। उसके बाद एक नया पेज ओपन होगा। इस पेज पर आपको शादी शगुन योजना फार्म के लिंक पर क्लिक करना होगा और आवेदन पत्र आपको स्क्रीन पर खुल जाएगा। अब इस आवेदन पत्र में जो भी जानकारी आपसे मांगी गई है उनको आप ध्यानपूर्वक भरेंगे और सारे दस्तावेज अपलोड कर देंगे। अंत में आप सबमिट बटन दबाकर अपने इस आवेदन पत्र को सबमिट कर देंगे और एक रजिस्ट्रेशन स्लिप आपके स्क्रीन पर खुल जाएगी। आप इस रजिस्ट्रेशन स्लिप को डाउनलोड कर लेंगे और इसका प्रिंट आउट निकालकर अपने पास रख लेंगे। इस प्रकार से आप प्रधानमँत्री शादी शगुन योजना के लिए आवेदन कर सकते हैं। दोस्तों, उम्मीद करता हूं आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी अच्छी लगी होगी। अगर दोस्तों वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर दें और ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के पास फेसबुक, व्हाट्सएप, इंस्टाग्राम पे शेयर कर दें ताकि वो भी इसका लाभ ले सकें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन जरूर प्रेस कर लें ताकि जब भी हम कोई नया वीडियो अपलोड करें तो उसकी जानकारी सबसे पहले आपको मिले। धन्यवाद।